से क्वेश्चन नंबर फाइव करेंगे। Write the following equations in statement form. ये इक्वेशंस आपको दे रखी हैं, इन्हें स्टेटमेंट फॉर्म में लिखना है। अब जैसे लास्ट फोर्थ क्वेश्चन था ना, ये जस्ट उसका उल्टा है। यहाँ पे स्टेटमेंट्स थी, आपने इक्वेशन बनाई थी। यहाँ पे इक्वेशन दे रखी है, आपको स्टेटमेंट बनानी है। तो बिल्कुल इसी तरह से लैंग्वेज में ही लिखना है। जैसा आपको यहाँ फंक्शन दिख रहा होगा उसे अपनी लैंग्वेज में आप लिख सकते हैं। चलिए इक्वेशन वन से स्टार्ट करते हैं। P plus four is equal to fifteen. अब यहाँ पे हो क्या रहा है, P और फोर के बीच में इनका सम ही तो हो रहा है, तो हम लिख देंगे the sum of P and four is fifteen. इतना सिंपल है ये। The sum of a number P, या नंबर मैं इसलिए लिख रहा हूं कि ये जो P है ना कोई नंबर ही है जो हमें पता नहीं है। The sum of a number P and four is fifteen. Second part देखिए, m minus seven is equal to three. M में से सेवन माइनस हो रहा है और जो आंसर आ रहा है वो थ्री आ रहा है। तो सिंपली हम लिख सकते हैं कि seven subtracted from a number m is three. तो seven subtracted from a number m is three. Seven subtracted from a number m is three. आगे है third part, two m is equal to seven, यानी m कोई नंबर है उसका डबल किया जा रहा है, तो m का जो डबल है उसका जो ट्वाइस है वो सेवन के बराबर है। तो इसे लिख देंगे two times of a number m is seven. Two times of a number m, two times of a number m is seven. Fourth part देखिए, m को फाइव से डिवाइड किया जा रहा है, ये बटा में लग रहा है ना अपॉन में, m upon five का मतलब है m कोई नंबर है इसको फाइव से डिवाइड किया जा रहा है और आंसर आ रहा है थ्री। तो इसे हम लिख सकते हैं a number m divided by five gives you three. A number m divided by five gives you three. तो बस ऐसे स्टेटमेंट्स ही लिखनी होती है जो भी यहाँ पे लिखा होता है, इतना सिंपल होता है। नेक्स्ट पार्ट देखिए, फिफ्थ पार्ट। फिफ्थ पार्ट के अंदर हो रहा है कि m का थ्री बाय फाइव है, m कोई नंबर है उसका थ्री फिफ्थ है और ये सिक्स के बराबर है, तो हम लिख देंगे three fifth of a number m is six. तो three fifth of a number m is six, यानी कोई नंबर m है उसको थ्री फिफ्थ करेंगे तो वो आंसर सिक्स के बराबर होगा। अगला पार्ट देख लीजिए, थ्री पी प्लस फोर। अब यहाँ पे p का तीन टाइम्स हो रहा है, यानी p का तीन गुना हो रहा है और उसके अंदर फोर भी ऐड किया जा रहा है और जो आंसर आ रहा है वो ट्वेंटी फाइव आ रहा है। तो हम इसे किसी भी तरह से लिख सकते हैं, ऐसा नहीं है कि हार्ड एंड फास्ट रूल है कि एग्जैक्टली वही वर्ड्स लिखने हैं। जैसी लैंग्वेज में आप लिख पाओ आप लिख सकते हैं, बस एग्जामिनर को, टीचर को समझ में आना चाहिए कि जो यहाँ पे लिखा हुआ इक्वेशन में वही बात आपने लैंग्वेज में लिखी है। तो मैं इसे ऐसे लिख सकता हूँ कि if you add four, अगर आप फोर ऐड करें to three times of P you get twenty five, यानी अगर आप पी के थ्री टाइम्स में फोर ऐड करें तो आपको ट्वेंटी फाइव मिल जाएगा। तो if you add four to three times of a number P you get twenty five. समझे आप कि फोर ऐड करने से P के थ्री टाइम्स में फोर ऐड करने से आपको ट्वेंटी फाइव मिल जाएगा। नेक्स्ट पार्ट देखिए, सेवंथ पार्ट, यहां भी कुछ इसी तरह का हो रहा है। यहां पे P का फोर टाइम्स है और उसमें से टू को सब्ट्रैक्ट किया जा रहा है और आपको मिल क्या रहा है, is equal to eighteen. तो यहां हम ये लिख सकते हैं if you subtract two from four times of a number P you get eighteen. बिल्कुल सेम इसी तरह का है। तो if you subtract two, if you subtract two from four times of a number P, from four times of a number P, you get eighteen. जैसे यहां पे ऐड था, if you add four to three times of a number P, इसी तरह से यहां पे सब्ट्रैक्ट है, if you subtract two from four times of a number P you get eighteen. Eighth part देखिए, एट्थ के अंदर जो है टू ऐड किया जा रहा है और टू ऐड किस में हो रहा है, कोई पी नंबर है उसके हाफ में, कोई पी नंबर है उसका हाफ किया जा रहा है, उसके अंदर टू ऐड किया जा रहा है, फिर आपको मिल क्या रहा है, आपको एट मिल रहा है। इसी तरह से लिख देंगे इसको भी कि if two is added to half of a number P you get eight. तो if two is added To half of a number, half of a number P, you get 8। You get 8 भी लिख सकते हैं या it gets 8 भी लिख सकते हैं, भाषा से जो यहाँ पे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। If you, if 2 is added to half of a number P, अगर पी के हाफ में 2 ऐड किया गया तो you get 8, तो आपको 8 आंसर मिलेगा। तो ये बेसिकली जो है फोर्थ क्वेश्चन का उल्टा है। फोर्थ में स्टेटमेंट्स थी, आपको इक्वेशन बनानी थी, यहाँ इक्वेशंस दे रखी हैं, इसी तरह की भाषा का यूज करके आप इनकी स्टेटमेंट बना देंगे। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।